Hello everyone, welcome to digital GK classes. तो आज हम सिक्स जनवरी 2022 की CTET का पेपर वन डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ये आपको यूपी यूपी टेट हुआ या CTET हुआ या kvs हुआ, डी ट्रिपल एफ सारी सभी जगह आपको हेल्प करेगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो बिना किसी देरी के चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि how many hundreds are there in two five three four seven. इसका हिंदी वर्जन ये है, ये कह रहा है कि पच्चीस हज़ार तीन सौ सैंतालीस में कितने सैकड़े हैं, कितने सौ हैं। इसमें देखिए कितने सारे ऑप्शन दे रहे हैं, तीन सौ, दो सौ तिरपन, इतने इतने दे रखे हैं, ठीक है। इसको कैसे आप सॉल्व करोगे, इसमें कुछ नहीं करना होता है। देखिए two five three four seven, इसको आप क्या करिए, हंड्रेड से डिवाइड कर दीजिए। हंड्रेड से डिवाइड करने के बाद जितना आपके पास इंटीजर बचता है ना, जो भी इंटीजर वैल्यू आएगी आपके पास, ठीक है, मतलब इंटीजर का मतलब आपको पूरा पूरा इसको डिवाइड नहीं करना है। जहाँ आने के बाद रिमाइंडर आपका कुछ बच जाता है और सौ से डिवाइड नहीं होता, जो भी आपका ये क्वोशेंट आएगा, जो भी आपका भागफल आएगा, तो वो आपका हो जाएगा उतना सैकड़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे पच्चीस हज़ार तीन सौ सैंतालीस को हम सौ से डिवाइड करेंगे तो कितनी बार में डिवाइड होगा ये, ये देखिए सौ दो हम दो सौ, ये तिरपन आएगा यहाँ से, ठीक है, यहाँ पे फोर उतर जाएगा, सौ पचे पाँच सौ, ये चौंतीस आएगा, ये सात उतर जाएगा, और सौ फिर सौ जो से तीन बार में चला जाएगा तीन सौ, ठीक है, ये आपका सैंतालीस। अब सैंतालीस जो होगा, अब सौ से डिवाइड नहीं हो पाएगा, मतलब इसके आगे अगर डिवाइड होगा तो ये पॉइंट में चला जाएगा, मतलब आपका क्वेश्चन जो जो आपका यहाँ पे आएगा, आ, जो आपका जो यहाँ पर भागफल आया ना टू फिफ्टी थ्री, ठीक है, तो यही आपका सैकड़ा हो जाएगा। अब तो ये आपका आंसर हो जाएगा टू फिफ्टी थ्री। बट एग्जाम में आपको ऐसे नहीं करना है कि आप पूरा एक एक करके डिवाइड करो। आप कैसे करोगे, देखिए two five three four seven divide by सौ। हम सबको पता है कि जब भी अगर सौ से डिवाइड करना है तो जितना जीरो होता है, जितना नीचे जीरो है ऊपर उतने उतने अंक के बाद आप पॉइंट लगा देते हैं। मतलब नीचे दो जीरो था तो मैंने क्या किया, आप राइट साइड से क्या करिए, दो डिजिट काउंट कर लीजिए, एक और दो, मतलब चार के बाद एक पॉइंट लग जाएगा, तो आपका क्या आ जाएगा two fifty three point four seven, मतलब two fifty three point four seven. तो आप क्या करना है, आपको पॉइंट वाला चीज़ छोड़ देना है, जो यहाँ पे इंटीजर जो बच जाए उसको लिख लेना है टू फिफ्टी थ्री। तो आपका जो हंड्रेड पोजीशन आएगा वो आपका आएगा टू फिफ्टी थ्री, मतलब टू फाइव थ्री फोर सेवन में कितने सैकड़े हैं, दो सौ तिरपन सैकड़े हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि I am a two digit odd number और greater than twenty four into four, my ones and tens digit are equal, what numbers I am, ठीक है। इसको आप बनाने ऐसे नहीं बैठेंगे, आप इसको ऑप्शन के साथ एलिमिनेट करेंगे। देखिए हिंदी वर्जन क्या दे रखा है, हिंदी वर्जन कह रहा है कि मैं दो अंकों की एक विषम संख्या हूँ और चौबीस गुणे चार से अधिक हूँ, मैं इकाई और दहाई के अंक बराबर हूँ, मैं कौन सी संख्या हूँ। अब ऑप्शन में आते हैं, इस वाले पॉइंट को बदल लेते हैं, मैं मेरा इकाई और दहाई के अंक बराबर हैं। जितने भी ऑप्शन आपको दिख रहे हैं ये देखिए, Eighty seven, eighty eight, ninety seven, ninety nine. इसमें इकाई और दहाई के अंक किसमें बराबर है? एक केवल एक इसमें बराबर है, एक इसमें बराबर, मतलब ये दोनों गलत हो गए, बस ये दो बच गए, अट्ठासी और निन्यानवे, ठीक है। अब दूसरा कई, अब दूसरा कंडीशन देखिए, पहला क्या दे रखा था कि मैं दो अंकों की एक विषम संख्या हूँ, देख रहे हैं विषम संख्या है। अब एक बात बताइए, अट्ठासी आपका विषम संख्या है? नहीं है ना, क्योंकि ये टू से डिवाइड हो जाता है, मतलब ये सम संख्या है। निन्यानवे क्या होगा, आपका एक विषम संख्या होगा, क्योंकि दो से डिवाइड नहीं होगा, तो आपका यही आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आपको इसको ट्रिक के साथ सॉल्व करेंगे। कैसे मैंने सॉल्व किया, आप इसको मल्टीप्लाई करने नहीं बैठेंगे क्योंकि टाइम लग जाएगा। आप देखिए आप कैसे ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं। मैंने कैसे एलिमिनेट किया, मैंने सिंपल देख लिया कि ये कंडीशन कि मेरे इकाई और दहाई के अंक बराबर है। मैंने ऑप्शन में देख लिया किसके किसके इकाई और दहाई के अंक बराबर है। मेरे को दो ऑप्शन मिले, अट्ठासी और निन्यानवे, इसी दोनों में से कोई एक आंसर होगा। उसके बाद मैंने एक और कंडीशन पढ़ा कि मैं दो अंकों की एक विषम संख्या हूँ। अब मुझे पता है अट्ठासी और निन्यानवे में विषम संख्या कौन है, निन्यानवे, तो ये हमारा हो जाएगा आंसर, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि संख्या सत्ताईस अड़सठ पचहत्तर में आए दो सात के स्थानीय मानों का अंतर बताइए। यहाँ पे स्थानीय मान दे रखा है, यहाँ पे प्लेस वैल्यू दे रखा है, ठीक है। एक होता है प्लेस वैल्यू, एक होता है फेस वैल्यू, ठीक है, दोनों में अंतर होता है। फेस वैल्यू क्या होता है, वो नंबर इटसेल्फ होती है। मतलब यहाँ पे अगर मैं बोलूँ कि two seven six eight seven five में सेवन की फेस वैल्यू क्या है, तो दोनों में सेवन ही होगा, लेकिन यहाँ पे प्लेस जो वैल्यू होगी वो अलग हो जाएगी। और प्लेस वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं मैं बताता हूँ कैसे कैलकुलेट करते हैं। देखिए ये नंबर दे रखा है two seven six eight seven five, इसमें इस सेवन की प्लेस वैल्यू निकालनी है। तो क्या करना होता है, सेवन इंटू सेवन के जगह वन लिखना होता है। वन लिखेंगे, जिस नम, जिस भी नंबर का प्लेस वैल्यू पूछे उस नंबर की जगह वन लिख देते हैं, ठीक है। इसके बाद जितने भी राइट में जितने भी नंबर्स होते हैं ना, जितने भी डिजिट्स होती हैं उतने जीरो उतार देते हैं। तो सात के बाद एक, एक केवल पाँच है तो एक जीरो लिख देंगे, मतलब सेवेंटी, ठीक है। इसकी प्लेस वैल्यू सेवेंटी है। दूसरे वाले की देख लेते हैं प्लेस वैल्यू कितनी होगी, कैसे लिखोगे इसको। देखिए सेवन एज it is लिखेंगे, इंटू सेवन की जगह वन लिखेंगे। इसके बाद कितने डिजिट कितने डिजिट बच रहे हैं, एक दो तीन चार, तो क्या क्या करूँगा, एक दो तीन चार, ये हो जाएगा, ठीक है। ये आपका हो जाएगा, आपका इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा सेवेंटी थाउजेंड, ठीक है। अब दोनों में का पूछ रहा है कि सात के जो स्थानीय मान है उनका अंतर बताइए, कैसे निकालोगे। एक का स्थानीय मान आया सत्तर हज़ार, दूसरे का स्थानीय मान आया सत्तर, ठीक है। तो इसको घटा दीजिए, क्या करेंगे, जीरो में से जीरो घट जाएगा, जीरो आएगा, दस में से यहाँ पे जीरो बचा, एक हासिल होगा दस हो जाएगा, दस में सात जाएगा तीन, यहाँ पे नौ बच जाएगा, यहाँ भी नौ बच जाएगा, यहाँ सिक्स बच जाएगा, कितना बचा six double nine three zero. तो ये वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, six double nine three zero, ठीक है। समझ, I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, एक होती है प्लेस वैल्यू, एक होती है फेस वैल्यू। फेस वैल्यू अगर मैं बोलूँ इसी क्वेश्चन में सेवन की फेस वैल्यू क्या है, ठीक है, तो एक पहले वाले सेवन की फेस वैल्यू सेवन ही होगी, दूसरे वाले सेवन की भी फेस वैल्यू सेवन ही होगी, और इन दोनों का डिफरेंस जीरो हो जाएगा। लेकिन अगर आपसे मैं आपसे पूछ, यहाँ क्वेश्चन में दे रखा है कि सात के स्थानीय मानों का अंतर, मतलब प्लेस वैल्यू पूछ रहा है, तो प्लेस वैल्यू कैसे कैलकुलेट करोगे, ऐसे कैलकुलेट करोगे। जिस भी नंबर का प्लेस वैल्यू पूछ रहा होता है, जिस भी नंबर का प्लेस वैल्यू पूछ रहा होता है उसके जगह क्या लिख देते हैं, वन लिख देते हैं, ठीक है। उसके आगे राइट साइड में जितने भी डिजिट होते हैं उतने जीरो लगा देते हैं और उस नंबर को एज it उतार देते हैं, ठीक है। तो मतलब सेवन का निकाला, सेवन इंटू वन, एक एक डिजिट है पाँच, एक जीरो लगा दिया सेवनटीन। ऐसे ही सेवन का क्या हो जाएगा, सेवन इंटू वन, सेवन की जगह वन लिख दिया, उस राइट साइड में जितने भी डिजिट है उतने पॉइंट उतने जीरो यहाँ पे लगा देंगे। तो ये आपकी प्लेस, ये आपकी प्लेस वैल्यू हो गई, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि the product of zero point zero one three and zero point zero seven is equal to, simple यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन पूछ रहा है, सिंपल ना आपसे गुणा पूछ रहा है, बट ये गुणा करने में बहुत लोग गड़बड़ी कर देते हैं कि पॉइंट में गड़बड़ी देख लेते हैं, पॉइंट का बस डिफरेंस है, कुछ नहीं। मैं एक ट्रिक बताऊंगा, कुछ नहीं करना होता है, कैसे आप मल्टीप्लाई करोगे। देखिए तो सबसे पहले क्या कर लीजिए, पॉइंट आप भूल जाइए थोड़ी देर के लिए, ये समझिए कि बस मेरे को क्या कह रहा है, तेरह में सात का मल्टीप्लाई करने के लिए कह रहा है, तो मैं क्या करूँगा, तेरह सत्ते इक्यानवे लिख लूँगा, ठीक है। अब देखिए आपको कहीं भी ऐसे मल्टीप्लिकेशन क्या करना है, आप देखिए पॉइंट के बाद, ठीक है, पॉइंट के बाद राइट साइड में कितने डिजिट आ रहे हैं, पहले बार इसमें कितने आ रहे हैं, दो डिजिट, दो डिजिट आ रहे हैं, ठीक है। इसमें कितना आ रहा है, पॉइंट के बाद राइट साइड में कितने आ रहे हैं, एक दो तीन, इसमें तीन डिजिट आ रहे हैं, ठीक है। तो आप क्या करोगे, ये देखिए यहाँ पे दो डिजिट आ रहे हैं, यहाँ पे तीन डिजिट आ रहे हैं। आप जब मल्टीप्लाई करोगे तो क्या करोगे, दोनों को ऐड कर दो, जितने भी डिजिट बढ़ रहे हैं पॉइंट के बाद, तीन दो पाँच, मतलब अब आपको क्या करना है, जितना भी मल्टीप्लिकेशन करने पे आया नंबर, ठीक है, इसके बाद आप क्या करिए, टोटल पाँच डिजिट लिखिए और उसके बाद क्या करिए, एक पॉइंट लगा दीजिए। अब पाँच, पाँच जो डिजिट हो कैसे लिखोगे, दो तो ऑलरेडी लिखा हुआ है और नाइन वन, इसके आगे तीन और जीरो हम लगा देंगे, एक दो तीन, अब टोटल कितने हो गए, पाँच हो गए अपन के पास, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे, हम जीरो लगा देंगे, तो ये हो जाएगा आपका zero point triple zero nine one. देख लीजिए कौन सा ऑप्शन, ये वाला आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ कैसे किया मैंने। देखिए क्या करना है, सबसे पहले पॉइंट को भूल जाइए, जो भी आपका नंबर है उनको मल्टीप्लाई कर लीजिए सीधा सीधा, तेरह इंटू सात ये हो जाएगा आपका इक्यानवे, ठीक है, इक्यानवे लिख दिया। उसके बाद देखिए पॉइंट के बाद कितने डिजिट बच रहे हैं यहाँ पे, इस, इसमें इस वाले में पॉइंट के बाद कितने हैं, दो डिजिट है, इसमें पॉइंट के बाद कितने हैं, तीन डिजिट है, इन दोनों को जोड़ दीजिए, तीन और दो पाँच हुए। अब टोटल हमको पाँच पॉइंट के बाद पाँच जो डिजिट है उसके बाद एक जीरो पॉइंट, एक पॉइंट लगाना होगा, ठीक है। अब पाँच डिजिट कैसे हम बनाएंगे, हमारे पास नाइन्टी वन है जिसमें दो डिजिट ऑलरेडी हैं, तो कितने कम पड़ रहे हैं, तीन पर, तीन कम पड़ रहे हैं, उस तीन के लिए हम क्या करेंगे, तीन जीरो लगा देंगे, एक दो तीन, ठीक, और इसके बाद एक जीरो लगा देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा answer zero point triple zero nine one, ठीक है, ये वाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि निम्नलिखित तालिका में दिए गए आंकड़ों को पढ़िए और सही कथन का चुनाव कीजिए। तो आप देख लीजिए क्या है कि बच्चों का पसंदीदा पसंदीदा पेय दे रखा है, बच्चों की संख्या दे रखी है यहाँ पे। अब क्वेश्चन में आप देखोगे ना तो क्वेश्चन में कुल कुल भी यूज कर रखा है, कुल बच्चों की संख्या। तो सबसे पहले आप क्या करनी पड़ेगी ना, बच्चों की संख्या का आप ऐड कर लीजिए, तभी तो आपको पता चलेगा कितने बच्चे हैं। तो ऐड करोगे तो क्या होगा, यहाँ पर देखिए पाँच पाँच दस हो गया, हासिल एक हो गया, तीन दो पाँच तीन आठ एक नौ एक दस, टोटल सौ, सौ स्टूडेंट है टोटल। अब हम चलते हैं क्वेश्चन की तरफ कि क्या क्या ऑप्शन में दे रखा है, वहाँ से एक एक चीज़ें हम सॉल्व करेंगे। मतलब हमारे पास टोटल हंड्रेड बच्चे हो गए और हर हर बच्चा जो होता है मतलब जो कौन कौन सा पेय पी रहा है उसका नंबर सामने दे रखा है। अब क्वेश्चन में चलते हैं, कह रहे हैं नींबू पानी पसंद करने वाले बच्चों की संख्या जो है कुल बच्चों की संख्या के एक बट्टे पाँच है। देखिए नींबू पानी कितने पी रहे हैं, दस, तो क्या ये जो दस है वो कुल बच्चों की संख्या कितनी है, हंड्रेड, इसका एक बट्टे पाँच है, नहीं है, कितना है, एक बट्टे दस है, क्योंकि जो दस होता है वह सौ का एक बट्टे दस होता है, ना कि एक बट्टे पाँच है, तो ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। दूसरा देखिए, कॉफ़ी पसंद करने वाले बच्चों की संख्या जो है कुल बच्चों की संख्या का एक चौथाई भाग है। अब कॉफ़ी कौन पी रहा है, पच्चीस बच्चे, ठीक है। अब कह रहे हैं कि पच्चीस, क्या पच्चीस जो है कुल बच्चों की संख्या का एक बट्टे चार है, बिल्कुल है, क्योंकि सौ का जो एक बट्टे चार होगा वो पच्चीस ही तो होता है। तो ये कथन आपका जो सही हो जाएगा कि कॉफ़ी पसंद करने वाले बच्चों की कुल संख्या जो है, कुल बच्चों की जो संख्या है वो कुल टोटल जो स्टूडेंट है उनका एक बट्टे चार है। तो ये वाला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। क्या करना था इसमें, पहले सारे बच्चों का नंबर जोड़ लो, कितने टोटल बच्चे हैं क्लास में, ठीक है, और हर बच्चा, और उसके बाद ऑप्शन पे आप जाओ, बता रहा ऑप्शन में पूछ रहा है कि हर टाइप का जो पेय पदार्थ है वो कितने बच्चे पी रहे हैं और वो टोटल का कितना पार्ट है, तो आप उससे आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये घड़ी का सवाल है। घड़ी का सवाल कैसे है, देखिए कह रहे हैं कि दो बजे घड़ी की सुइयों द्वारा बनाए जाने वाले कोणों की माप क्या होगी। देखिए इसमें ये घड़ी बनाता हूँ, ठीक है, घड़ी ऐसी होती है, यहाँ पे तीन बजता है, यहाँ पे यहाँ पे आपका बारह बजता है, छः बजता है, ये नौ बजता है, बीच बीच में भी एक बजता है, यहाँ दो बजता है, ठीक है, एक हो गया, दो हो गया, ऐसे ये घड़ी होता है। अब आपसे मैं पूछूं कि जब भी एक घंटा होता है ना, एक घंटा का मतलब क्या है कि जब भी मैं बोलता हूँ कि बारह बजा, एक बजा, दो बजा, तीन बजा, चार बजा, पाँच बजा, छः बजा, ये एक एक घंटा, तो जो घंटे वाली सुई है वो कितना एंगल बनाती है, कितना कोण बनाती है, ठीक है। तो कैसे निकालोगे, ये देखिए सर्कल है, पूरा का पूरा एक सर्कल है। आपको पता है कि सर्कल पर कितने डिग्री का कोण बनता है, तीन सौ साठ डिग्री का, ठीक है। और ये टोटल कितना बज रहा है यहाँ से, एक से लेकर के बारह बज रहा है, ठीक है, एक बजा फिर दो बजा फिर बारह बजा, मतलब बारह बार ये घंटे की सुई घूम रही है, ठीक है। तो इसको बारह से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीस डिग्री। मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि जब भी एक घंटा बीतता है ना तो घंटे वाली जो सुई है वो तीस डिग्री का एंगल बनाती है, तीस डिग्री का कोण बनाती है। कैसे बनाती है, मैंने बताया आपको कि सर्कल है, सर्कल पर तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनता है, आपको पता है, ठीक है। और जो घंटे की जो सुई है वो बारह, हम एक से लेकर के बारह तक ही तो नंबर होता है, मतलब एक बजेगा फिर दो बजेगा तीन बजेगा फिर बारह बजेगा। वो अलग बात है कि दिन में बजेगा फिर रात में बारह बजेगा, बट यहाँ पर बजेगा, बजेगा तो बारह ना, बारह से ज़्यादा तो होगा नहीं, ठीक है। तो क्या होगा कि बारह से एक, एक से दो, तो टोटल बारह होगा, बारह नंबर हुआ, ठीक है। तीन सौ साठ को मैंने क्या किया, बारह से डिवाइड कर दिया तो आपका नंबर तीस डिग्री आ गया। मतलब घंटे वाली जो सुई है एक घंटे में तीस डिग्री का कोण बनाती है। अब बताइए क्वेश्चन में कह रहा है कि दो बजे, दो बजे, दो बजे कितना एंगल बनाएगी। मैंने बताया कि एक घंटे में तीस डिग्री का कोण बनाती है, तो जब दो बज जाएगा तो दो बजे में कितनी बार, दो बार घंटे की घंटे की सुई एक पहले एक पे आई फिर दो पे आई, तो कितना हुआ दो गुणे तीस, मतलब साठ डिग्री, ठीक है। तो आपका जब दो बजेगा तो जो घंटे वाली जो सुई है वो साठ डिग्री का कोण बनाएगी, ठीक है। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी डिग्री। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है, इसका हिंदी वर्जन देख लीजिए। हिंदी वर्जन क्या कह रहा है कि विभिन्न सप्ताह में एक पौधों की लंबाई में परिवर्तन को मापा गया है एक तालिका के थ्रू, ठीक है। इस सप्ताह एक में इतना सेंटीमीटर लंबाई है, सप्ताह दो में इतना दे रखा है, सारे सप्ताह में दे रखा है। तो पौधों की लंबाई में सबसे अधिक परिवर्तन पूछ रहा है कौन से सप्ताह में हुआ, ठीक है। क्या एक से दो या दो से तीन, तीन से चार, चार से पाँच, ठीक है। इसमें कुछ नहीं है, कैलकुलेशन ही करना है। तो आपको बस ये करना है ना कि देखिए आप क्या करिए, एक से दो सप्ताह में जाने पर कितनी वृद्धि हुई, दूसरे में से पहले को माइनस कर दीजिए, फिर दूसरे से तीसरे में जाने पर कितनी हुई, दूसरे से तीसरे को, तीसरे में से दूसरे को माइनस कर देंगे तो आ जाएगा। मतलब जब सप्ताह एक में पॉइंट फाइव सेंटीमीटर था, सप्ताह दो में टू पॉइंट सेवन था, तो एक्चुअल में सप्ताह वन से सप्ताह दो जाने में कुछ तो बढ़ा होगा ना, कितना बढ़ा, बाद वाले में से पहले वाले को माइनस कर देंगे। जब इसको माइनस करेंगे तो कितना आएगा, टू पॉइंट सेवन में से पॉइंट फाइव माइनस करोगे तो कितना आएगा, वन पॉइंट टू आएगा, ठीक है। मतलब सप्ताह एक से सप्ताह दो जाने में कितना बढ़ा, वन पॉइंट टू सेंटीमीटर बढ़ा। ऐसे ही जब सप्ताह दो से सप्ताह तीन के बीच जाएंगे तो कितना बढ़ा, टू पॉइंट सेवन से फाइव पॉइंट एट हो गया, तो माइनस कर दीजिए फाइव पॉइंट एट से टू पॉइंट सेवन माइनस कर दीजिए, कितना होगा, आठ में सात गया एक, पाँच में दो गया तीन, मतलब ये हो जाएगा थ्री पॉइंट वन, ठीक है। कैसे मैं निकाल रहा हूँ देखिए, क्योंकि एक सप्ताह से दूसरे सप्ताह जाने में लंबाई तो कुछ बढ़ रही है ना, तो कितना माइनस हो, मैं बोलूँगा कि आज दो दो सेंटीमीटर कल चार सेंटीमीटर होगा। कैसे आपने निकाला, बाद वाले में से पहले माइनस कर दोगे, चार माइनस दो तभी तो निकलेगा ना, वैसे ही यहाँ पे मैं कर रहा हूँ, ठीक है। ऐसे ही सप्ताह थ्री से सप्ताह फोर जाने में कितना हुआ, फाइव पॉइंट एट से एट पॉइंट सिक्स चला गया, तो माइनस कर लीजिए, एट पॉइंट सिक्स में से फाइव पॉइंट एट कितना हो जाएगा, सोलह में साठ जाए एट, सात में टू पॉइंट एट हो जाएगा, ये टू पॉइंट एट हो गया, ठीक है। ऐसे सप्ताह फोर से सप्ताह पाँच जाने में कितना हुआ, आठ दशमलव छः से ग्यारह दशमलव पाँच हो रहा है, इसको माइनस कर लीजिए, ठीक है, कितना होगा, पंद्रह में छः जाए ना, दस में आठ जाए दो, मतलब टू पॉइंट नाइन। अब सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा किस वाले सप्ताह में बढ़ा है, देखिए सप्ताह दो से सप्ताह तीन में, मतलब थ्री पॉइंट वन, ये सबसे ज़्यादा आ रहा है ना, क्योंकि सप्ताह वन से सप्ताह दो जाने में वन पॉइंट टू ही बढ़ा था केवल, सप्ताह दो से तीन में जाने में थ्री पॉइंट वन, थ्री से फोर जाने में two point one, two point eight और सप्ताह फोर से सप्ताह फाइव जाने में टू पॉइंट नाइन, तो सबसे ज़्यादा कितने में थ्री पॉइंट वन, ये क्या था सप्ताह दो से सप्ताह तीन में, तो यह हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर सप्ताह दो से सप्ताह तीन, ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि एवरेज का क्वेश्चन है ये, कह रहा है कि पाँच मित्रों की जो औसत लंबाई है ना 150 सेंटीमीटर, इनमें से चार मित्रों की लंबाई दे रखी है एक सौ तिरपन, एक सौ पचास, एक सौ इक्यावन, एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर, और पाँचवें मित्र की लंबाई बतानी है आपको। अब देखिए इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं। एक तरीका तो ये है, मैंने आपको एवरेज बताया था, सबको क्या करिए, सबको जितने भी हैं ना सबको आप ऐड करिए, ठीक है, उसको पाँच से डिवाइड कर दीजिए। यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच का मतलब क्या है कि मतलब पहले की लंबाई, दूसरे की लंबाई, तीसरे की लंबाई, चौथे की लंबाई, पाँचवें, सबको ऐड करके पाँच से डिवाइड कर लीजिए और ये एवरेज दे रखा है एक सौ पचास, ठीक है। इन सब में क्या दे रखा है, चार की वैल्यू दे रखी है, एक सौ तिरपन, एक सौ पचास, एक सौ इक्यावन, सबको दिया, सबको ऐड करिए। पाँचवें की मान लीजिए एक्स है, इसको जब सॉल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू निकल आएगी, बट हमको ऐसे नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि ये लंबा प्रोसेस है। आप इसको ट्रिक के थ्रू करेंगे। कैसे करेंगे ये देखिए, ये देखिए कैसे करेंगे। अब एक बात बताइए, मैं बोलता हूँ एवरेज 150 है, 150 से एक सौ तिरपन सेंटीमीटर कितना बड़ा है, तीन सेंटीमीटर, ठीक है। 150 से दूसरा वाला कितना बड़ा, एग्जैक्टली सेम ही है, कोई मतलब नहीं, इसको छोड़ दीजिए। एक बात, 150 से तीसरा कितना बड़ा है, एक सेंटीमीटर, ठीक है, एक सेंटीमीटर बड़ा है। और जो चौथा है 150 से कितना बड़ा है, यहाँ पे ये बड़ा नहीं है छोटा है, क्योंकि 150 एवरेज है, एक सौ सैंतालीस है, मतलब माइनस तीन है, ठीक है। अब मैं ये कह रहा हूँ कि सबका एवरेज 150 है, तो कोई बड़ा होगा कोई छोटा होगा, तो देख लीजिए ना कि कौन कितना बड़ा है कौन कितना छोटा है। हमको सबको पता चल गया कि देखिए एक जो पहला वाला बंदा था वो तीन सेंटीमीटर बड़ा है, दूसरा वाला एकदम एग्जैक्ट है तो उसको इग्नोर कर दीजिए। तीसरा वाला क्या है, एक सौ इक्यावन सेंटीमीटर, मतलब एक सेंटीमीटर बड़ा है। चौथा वाला क्या है, तीन सेंटीमीटर छोटा है, तो इसको माइनस थ्री लिख दिया। अब एक बात बताइए, ये तीन में से तीन चला जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, मतलब एक दोनों, ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर लेंगे, जीरो हो जाएगा। बस बच कितना गया, प्लस वन वाला, प्लस वन वाला एक बच गया ना, मतलब ये प्लस वन सेंटीमीटर अभी भी बड़ा है। तो अब इसको बैलेंस करने के लिए, क्योंकि एवरेज हमको 150 ही लाना है, मतलब अभी ये बच गया तो 150 से एक सेंटीमीटर ये ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। तो इसको बैलेंस करने के लिए एक आदमी ऐसा होना चाहिए जिसकी हाइट जो है एक सेंटीमीटर छोटी हो, मतलब उसकी जो हाइट होनी चाहिए एक सौ उनचास सेंटीमीटर होनी चाहिए, तभी तो इसको भी बैलेंस कर पाएगा ना। जब इसको बैलेंस करेगा तभी तो इसका एवरेज 150 आ पाएगा। तो इस तरीके से हमारा आंसर हो जाएगा वन फोर्टी नाइन सेंटीमीटर। तो इस ऐसे ट्रिक के साथ आप इसको सॉल्व करेंगे। अगर हम सबको ऐड करके डिवाइड करने लग जाएंगे तो ये लंबा हो जाएगा, आपका टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाएगा, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो सबको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। तब तक के लिए टेक केयर, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।